हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। 30 मार्च 2022 और the Hindu news analysis में आपका स्वागत है। अगर आप इस Newspaper की पीडीएफ कॉपी को डाउनलोड करना चाहते हैं तो आपको मिलेगी Telegram पर, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, या सीधा Parivartan IAS Academy Telegram पर लिखकर भी आप लोग सर्च कर सकते हैं। सबसे पहले बात करेंगे पिछले दो वीक में अगर आप देखेंगे भारत में जो फॉरेन डिग्नेटरीज है उनका नंबर लगातार इंक्रीज हो रहा है, और इसी कॉन्टेक्स्ट में हम देख रहे हैं कि यूनाइटेड स्टेट के जो डिप्टी एनएसए है यानी नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर है, ये भी इंडिया के अंदर आएंगे अहेड ऑफ लेवरो, यानी जो रशियन फॉरेन मिनिस्टर है उनकी विजिट से पहले। क्या इंपॉर्टेंट डिस्कशन होने वाला उनके बारे में बात करेंगे। उससे ठीक पहले हमें ये समझना पड़ेगा कि पिछले कुछ दिनों में क्या हो रहा है। भारत के अंदर जो फॉरेन डिग्नेटरीज है उनकी फ्रिक्वेंसीज लगातार इंक्रीज हो रही है। जैसे मार्च 19 को जापान के प्राइम मिनिस्टर आए, मार्च 20 को ऑस्ट्रेलिया के फॉरेन मिनिस्टर, इसके बाद 21 मार्च को भारत के प्राइम मिनिस्टर और ऑस्ट्रेलिया के प्राइम मिनिस्टर के बीच में वर्चुअल समिट हुई। 22 मार्च को यूएस अंडर सेक्रेटरी भारत के अंदर आए। इसके बाद मार्च 23 को ग्रीस के फॉरेन मिनिस्टर, मार्च 24 को ओमान के फॉरेन मिनिस्टर, मार्च 25 को चाइना के फॉरेन मिनिस्टर। ये चीज़ें क्यों इतनी इंपॉर्टेंट है? इसके अलावा इस वीक आप देखिए यूरोपियन यूनियन के स्पेशल एनवॉय इंडिया के अंदर आए, मैक्सिको के फॉरेन मिनिस्टर, जर्मन के foreign and security policy adviser, UK के फॉरेन सेक्रेटरी, यूएस के डिप्टी एनएसए, इसके बाद रशिया के फॉरेन मिनिस्टर, नेपाल के प्राइम मिनिस्टर और इसराइल के प्राइम मिनिस्टर भी आने वाले थे, बट वो कोविड नाइन्टीन की वजह से वो मीटिंग जो है या भारत और इसराइल के बीच में जो समिट होनी थी वो फिलहाल के लिए कैंसिल कर दी गई, पोस्टपोन कर दी गई है। सबसे पहले बात करेंगे जो यहाँ पर यूएसए के डिप्टी एनएसए आ रहे हैं, इनकी विजिट का क्या मतलब है, और इनकी विजिट एक दिन पहले होने वाली है। सेर्जे लेवरो जो कि रशियन फॉरेन मिनिस्टर है, इनके क्या मायने डिप्लोमेसी में और इनकी फ्रिक्वेंसीज क्यों बढ़ रही है इंडिया के अंदर। देखो, ज़्यादातर कंट्रीज़ का एक तरीके से भारत पर प्रेशर क्रिएट करने की कोशिश है। प्रेशर इन द सेंस कि अब तक आपने देखा होगा रशिया और यूक्रेन के बीच में जो कन्फ्लिक्ट है उसको लेकर भारत ने चाहे जितने भी प्लेटफॉर्म हो, यूनाइटेड नेशन हो, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल हो, ह्यूमन राइट काउंसिल हो, भारत ने अब्सटेन किया, भारत ने वोटिंग नहीं करी है रशिया के अगेंस्ट। तो इसी चीज़ को लेकर ये कंट्री चाहती है, खासकर वेस्टर्न कंट्री, कि भाई आप यहाँ पर स्टैंड जो है बदलिए अपना। और यहाँ पर एक और न्यूज़ आ रही है कि भारत रशिया से तेल खरीद रहा, बहुत सारी और चीज़ें परचेज करने वाला है, तो जो इन कंट्री ने सैंक्शन लगाए रशिया के अगेंस्ट, ये कहीं ना कहीं बाईपास हो जाएंगे, तो सैंक्शन का कोई मतलब नहीं रह जाएगा। इस तरह की भी इनको एक तरीके से ये चाहते हैं कंप्लीटली आइसोलेट कर देना रशिया को, उसी चीज़ को लेकर इनकी ये विजिट है। तो यहाँ पर रशिया के फॉरेन मिनिस्टर से पहले बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो भेज रही है chief strategist on sanction against Russia.
भारत रशिया के अगेंस्ट जो प्रतिबंध लगाने में एक चीफ रणनीतिकार रहे हैं दलीप सिंह, इनको भेजा जाएगा और ये डिप्टी नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर है दलीप सिंह, ये भारत के अंदर आएंगे। भारत में हमारे एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर साहब से बातचीत करेंगे, डिस्कशन करेंगे। और इसके अलावा जो अफगानिस्तान को लेकर बीजिंग के अंदर विजिट होने वाली, उसमें फॉरेन मिनिस्टर जो रशिया के हैं वो पार्टिसिपेट कर रहे हैं, उनकी भी मीटिंग भारत के अंदर होगी। बाद में बहुत सारे इश्यूज़ को लेकर डिस्कशन होगा। इससे ठीक पहले आप देखेंगे British foreign secretary Liz Truss ये इंडिया के अंदर ये भी डिस्कशन करेगी भारत में, भारत के साथ। चाइना के फॉरेन मिनिस्टर इंडिया के साथ आए। इस, इसके पहले यूएस के under secretary of state for political affair जो है ये इंडिया के अंदर आए और इनका हालांकि मेन मकसद था यूक्रेन क्राइसिस को लेकर डिस्कशन करना। भारत और यूएसए के बीच में टू प्लस टू डायलॉग होने वाला। टू प्लस टू डायलॉग जब भी न्यूज़ में आए तो DEFENCE और फॉरेन मिनिस्टर का कंसल्टेशन होता है। कई सारी कंट्री से भारत ऐसा करता है, तो इसको लेकर डिस्कशन होना। इसके अलावा यूरोपियन यूनियन के एनवॉइज भारत के अंदर है और बहुत सारे अगर आप देखेंगे जापान, ऑस्ट्रेलिया, इन्होंने क्लियर भी किया कि हमें एक ग्लोबल कंसेंसस होना चाहिए, सहमति बनानी चाहिए पर्टिकुलर इश्यूज़ को लेकर, खासकर रशिया के अगेंस्ट। भारत क्या कर रहा है? भारत यूएन के अंदर अब्सटेन कर रहा है। अभी इवन इंडिया रशिया से ट्रेड और एनर्जी को लेकर डिस्कशन कर रहा है, हालांकि वेस्टर्न कंट्री ने सैंक्शन लगाई है, और एक रेजोल्यूशन को लेकर बात कर रहा है कि पेमेंट ऑप्शन को लेकर भी कि रूबल के अंदर या एक तरीके से डॉलर के अंदर कैसे पेमेंट होगी अगर ट्रेड होता है, उन सब चीज़ों पर डिबेट हो रही है। जबकि ये जो डिग्नेटरीज है ये चाहते हैं कि भारत के ऊपर प्रेशर बने। और मुझे प्राइम मिनिस्टर साहब की एक बात याद आती है कि 130 करोड़ की आबादी वाला जो देश है उस पर प्रेशर क्रिएट करना अगर स्ट्रेटजी के लिए हमें इम्पोर्टेंट है तो इतना आसान नहीं है। और लेकिन भारत के लिए बहुत डिफिकल्ट ये टाइम है डिप्लोमेसी के पर्सपेक्टिव से, कैसे हम अपने आप को बैलेंस क्रिएट करेंगे दोनों इम्पोर्टेंट सेक्शन में, वेस्टर्न और रशियन के बीच में। ठीक है, इसके बाद यहाँ पर बात की जा रही है कि रशिया और यूक्रेन के बीच में जो कन्फ्लिक्ट चल रहा था उसमें धीरे धीरे कुछ चीज़ें सॉर्ट आउट हो रही है और वहाँ से रशिया की कुछ फोर्सेज जोन, कीव जो इनकी कैपिटल, वहाँ से बैक हो रही है। क्यों हो रहा है? टर्की के अंदर डिस्कशन हुआ, बातचीत हुई और नेगोशिएशन हुआ इनके बीच में कि भाई यूक्रेन ने कहा कि हम न्यूट्रल रहेंगे, किसी ग्रुप का पार्ट नहीं होंगे, नॉन न्यूक्लियर स्टेटस हमारा रहेगा, ठीक है, ये गारंटी दी। और क्रीमिया जो 2014 में रशिया ने सीज कर लिया था उसको लेकर भी कॉम्प्रोमाइज़ जो है वो कहीं ना कहीं करने को, करने को लेकर बात है। क्या रशिया और यूक्रेन के बीच में वॉर ख़त्म हो गया है या कन्फ्लिक्ट जो है वो धीरे धीरे सॉर्ट आउट हो रहा है? इसकी पॉसिबिलिटी काफ़ी हद तक है, क्योंकि एक समय के बाद युद्ध की सिचुएशन जो है वो लंबे टाइम तक सर्वाइव कर पाना ना रशिया के लिए पॉसिबल है। यूक्रेन तो बहुत ही छोटी सी कंट्री, उसके लिए डेफिनेटली ये डिजास्ट्रियस चीज़ें हैं। तो ये चीज़ें आपको इस पूरे रीजन के अंदर देखने को मिलेगी। इसके बाद यहाँ पर रशिया के ऊपर जो सैंक्शन लग रहे हैं, खासकर वेस्टर्न कंट्री ने, उसके बाद रशिया ने ये बोला है कि जो भी यूरोपियन कंट्री, यूरोपियन यूनियन अगर हमारे यहाँ से गैस खरीदेगी तो वो केवल रूबल के अंदर खरीदेगी, यानी रशियन करेंसी में। ऐसा क्यों किया जाता है? देखो, यूरोपियन कंट्री काफ़ी हद तक डिपेंड करती है रशियन नेचुरल गो नेचुरल गैस, ऑयल या इसके अलावा आप देखें कोयले के ऊपर। और अगर ये रिस्ट्रिक्शन लगा देंगे तो क्या होगा इससे, रूबल की जो वैल्यू है, अगर डिमांड बढ़ जाती तो रूबल की जो करेंसी की वैल्यू एक डेप्रिशिएट हुई थी वो भी कहीं ना कहीं स्ट्रेंथन करेगी। दूसरा, यहाँ पर यह बोला गया कि अगर ये होगा तो रशिया एक तरीके से स्ट्रेटेजिकली एक ऐसी इंपॉर्टेंस में होगा, क्योंकि यूरोपियन यूनियन के लिए आज के टाइम पे रशिया के ऊपर डिपेंडेंसी इतनी ज़्यादा है कि आप चाहकर भी वो इसका एक तरीके से बैकफुट पर नहीं जा सकते या इसको छोड़ नहीं सकते, वो इशू है। ठीक है, तो यहाँ पर ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेगी। इसके अलावा आप लोगों के लिए एक सवाल है, मैं करेंसी के ऊपर जब बात हो रही है, कई बार एक वर्ड यूज होता है हार्ड करेंसी। ठीक है, हार्ड करेंसी, ये हार्ड करेंसी क्या होती है ये आपको नीचे मेंशन करना है कमेंट सेक्शन के अंदर। इसके बाद बात करेंगे इंडिया और श्रीलंका के बारे में। हालांकि इंडिया एंड श्रीलंका के बारे में काफ़ी हद तक हमने डिस्कशन किया है, लेकिन कुछ नई चीज़ें जिसको लेकर हमें डिस्कशन करना है। इंडियन पावर प्रोजेक्ट जो है रिप्लेस करेंगे चाइनीज वेंचर को श्रीलंका के अंदर। ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि भारत ने, श्रीलंका का मैं आपको मैप दिखा देता हूँ। भारत का कंसर्न ये था कि भाई श्रीलंका आप कंट्री में अपने डेवलपमेंट कर रहे, अच्छी बात है, लेकिन इन्होंने क्या किया था कि पाक बे वाला जो एरिया है इसके अंदर यहाँ पर अगर आप देखें बहुत ही बहुत क्लोज है इंडिया से, तो इस कॉन्टेक्स्ट में यहाँ पर चाइना के वेंचर को परमिशन दे दी थी। अब उसको रिप्लेस कर दिया गया, इंडिया को ये वेंचर दे दिया गया है। और हालांकि स्वाभाविक सी बात इस चीज़ से चाइना थोड़ा नाराज़ होगा, लेकिन इंडिया के लिए ये एक तरीके से स्ट्रेटेजिकली विक्ट्री भी आप कह सकते हैं। और कई सारे आइलैंड्स को जो है वो हम लोग नेशनल थर्मल पावर कॉरपोरेशन के थ्रू डेवलपमेंट करेंगे, खासकर सोलर वेंचर को लेकर यहाँ पर बात हो रही है। इससे पहले अडानी ग्रुप ने रिन्यूएबल एनर्जी को लेकर एग्रीमेंट किया था। हालांकि कई सारे प्रोजेक्ट का विरोध होता है चाइना श्रीलंका के अंदर भी भारत के कॉन्टेक्स्ट में। जैसे मालदीव्स में एक पॉलिटिकल पार्टी भारत का विरोध करती है कि भाई आप कहीं ना कहीं कॉम्प्रोमाइज़ कर रहे हैं नेशनल इंटरेस्ट को। दूसरा, ये जो चाइनीज़ प्रोजेक्ट था ये पाक बे से ठीक 50 किलोमीटर के आसपास था, यानी तमिलनाडु के बहुत क्लोज था ये, इसलिए भारत के जो कंसर्न थे बहुत ही स्वाभाविक सी चीज़ें हैं कि अगर आपके सामने कोई कंट्री ऐसे प्रोजेक्ट डेवलपमेंट कर रही है तो वो कंसर्न होते हैं। और इसके अलावा भारत ने कई सारे यहाँ पर ग्रांट भी प्रोवाइड करे हैं।
श्रीलंका को। और इनके अलावा अगर आप देखेंगे श्रीलंका के अंदर चाहे वो फिशरीज़ को लेकर हार्बर बनाना हो या एजुकेशन को लेकर हो, या यहाँ जैसे भारत में आधार कार्ड है तो यहाँ पर यूनिक डिजिटल आइडेंटिटी प्रोजेक्ट को लेकर भी डिस्कशन है। ठीक है, श्रीलंका के अंदर जब हम डिस्कशन कर रहे हैं तो आज जो वर्ल्ड अफेयर का है पेज नंबर 15 वहाँ पर भी मेंशन किया गया। मैं साथ में डिस्कस कर रहा हूँ ताकि सेपरेट डिस्कशन ना करना पड़े ये वाली न्यूज़। तो श्रीलंका की मीडिया में एक रिपोर्ट आई, एक और एग्रीमेंट को लेकर जो डिस्कशन है वो ये है कि मैरीटाइम सिक्योरिटी को लेकर जो एग्रीमेंट है, सर्विलेंस को लेकर जो एग्रीमेंट है, इसका ओपोजिशन पॉलिटिकल पार्टी विरोध कर रही है कि क्या भारत की इसमें इंटरफेरेंस इंक्रीज हो जाएगी सर्विलेंस एग्रीमेंट के थ्रू। तो इसमें श्रीलंका की जो मिनिस्ट्री ऑफ DEFENCE है उसने क्लैरिफिकेशन दिया है कि ये जो एग्रीमेंट है ये केवल ह्यूमैनिटेरियन या एक तरीके से बोल सकते हैं सर्विलेंस करेगा, फैसिलिटी प्रोवाइड करेगा। और ये जो डोर्नियर री कंसियंस एयरक्राफ्ट करके जो मेंशन किया गया है ये फ्री ऑफ चार्ज इंडिया ने प्रोवाइड किया इंडिया श्रीलंका को। और इसका मेन मकसद जो है वो ये है कि ओवरऑल इस पर्टिकुलर एरिया के अंदर चाहे वो इकोनॉमिक एड देना हो इंडिया की तरफ से, और इस पर्टिकुलर एरिया में सर्विलेंस को बढ़ाएगा। और इसका जो पर्पज़ अगर आप देखेंगे तो इसके थ्रू जो मैरीटाइम सर्विलेंस को और ज़्यादा इंप्रूवमेंट करने में मदद मिलेगी। भारत ने श्रीलंका को बहुत ज़्यादा लोन प्रोवाइड किया ओवरऑल कॉस्ट के अंदर, और और भी बहुत सारे प्रोजेक्ट को हो, चाहे त्रिंकोमाली प्रोजेक्ट हो या दूसरे प्रोजेक्ट को डेवलपमेंट करना हो, इनके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये पूरा का पूरा सिनेरियो है। इसके अलावा हम बिम्स्टेक के बारे में पढ़ेंगे, थोड़ा डिफरेंट, हालांकि वो भी समिट श्रीलंका के अंदर ही हो रही है, लेकिन वो भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके बाद बात करेंगे, एक हिस्टोरिकल पैक्ट साइन किया गया है भारत के दो इंपॉर्टेंट नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट में के बीच में, असम और मेघालय में। अगर आप असम और मेघालय के बारे में देखते हैं तो असम एक ऐसा राज्य है जिनका बहुत सारे राज्यों के साथ इंटर बॉर्डर डिस्प्यूट्स आपको देखने को मिलेगा। ऐसा नहीं केवल असम में है, भारत में बहुत सारे राज्य जिनका इंटर स्टेट डिस्प्यूट है। तो म्यांमार सॉरी मेघालय और असम के बीच में जो डिस्प्यूट है उसको लेकर एक एग्रीमेंट हुआ है कि उसको सॉर्ट आउट किया जाएगा, और ट्वेल्व सेक्टर के अंदर डिस्प्यूट है उनमें से छः को लेकर सॉर्ट आउट कर दिया गया। पचास साल पुराना ये डिस्प्यूट है, इसको दोनों सरकारों ने मिलकर, दोनों वहाँ के सीएम ने मिलकर इसको रेजोल्यूशन किया और ओवरऑल एक एग्रीमेंट जो है वो साइन किया। कुछ और पेंडिंग जो है उसको लेकर भी लगभग सत्तर परसेंट जो है वो डिस्प्यूट सॉर्ट आउट हो चुका है। आने वाले टाइम में और ज़्यादा डिस्प्यूट जो है वो सॉर्ट आउट करने को लेकर काम किया जाएगा। आप लोगों के लिए सेकंड क्वेश्चन है, जब हम मेघालय की बात करते हैं, मेघालय के अंदर तीन बहुत इंपॉर्टेंट हिल्स है, आपको नीचे मेंशन करना है कि वो हिल कौन कौन सी है और उनको सीक्वेंस में वेस्ट टू ईस्ट ऐसे करके आप मेंशन करेंगे। मेघालय के अंदर मेजर हिल्स के बारे में बात कर रहा हूँ।
इसके बाद पेज नंबर छः पे हम बात करें इंडियन राइनो के बारे में। कई बार इकोलॉजी को लेकर, बायोडाइवर्सिटी को लेकर बहुत सारे सवाल फिल्म्स में पूछे जाते हैं और पॉसिबिलिटी है जब कोई स्पीसीज बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रहते हैं तो उसके बारे में थोड़ा सा पढ़ लेना। इंडियन राइनो के बारे में बताया गया काजीरंगा नेशनल पार्क जो कि असम के अंदर है, इनकी पॉपुलेशन जो है 200 के आसपास इंक्रीज हुई। इसके बारे में बताया गया कि सेंसस हुआ है और ये जो पॉपुलेशन है वो इंक्रीज हुई है इस पर्टिकुलर नेशनल पार्क के अंदर। देखो भारत में इंडियन राइनो जो है आपको पर्टिकुलर असम वाला एरिया के अंदर आपको देखने को मिलेंगे। इनके सामने कई सारे कंसर्न भी है और कंसर्न की अगर हम बात करते हैं तो इसमें एक तो जो फ्लड आती है उसकी वजह से प्रॉब्लम होती है। दूसरा कई बार क्या होता है इन पर इनको पोचिंग करना हो या अगर आप देखेंगे इनको कहीं ना कहीं इलीगल ट्रेड के पर्सपेक्टिव में भी कई बार ये न्यूज़ में रहते हैं, जिसकी वजह से ये इनकी जो पॉपुलेशन है वो कम हो जाती है कई बार। तो इसी कॉन्टेक्स्ट में इंडियन राइनो मिशन 2022 अनाउंसमेंट किया गया था बहुत पहले और उसका काफ़ी हद तक बेनिफिट भी हुआ है। आप लोगों के लिए थर्ड क्वेश्चन बहुत छोटा सा सिंपल सा क्वेश्चन है। जब हम बात कर रहे हैं इंडियन राइनो के बारे में, आईयूसीएन की जो लिस्ट होती है जिसके अंदर रेड डेटा बुक के अंदर प्रेजेंट किया जाता है कि पर्टिकुलर स्पीसीज किस कैटेगरी के अंदर है, क्या ये क्रिटिकली एंडेंजर्ड है, एंडेंजर्ड है, वल्नरेबल, इस तरीके से कैटेगराइजेशन किया जाता है। इंडियन राइनो को आप इनमें से किस कैटेगरी के अंदर इंक्लूड करते हैं? और दूसरा अटैच करेंगे सवाल, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 जो है उसके अंदर कई सारे शेड्यूल है। अगर आप ये थोड़ा सा डिफिकल्ट में क्वेश्चन आपको दे रहा हूँ, उन शेड्यूल में से इंडियन राइनो को कौन से शेड्यूल के अंदर आप रखेंगे, ये आपके लिए इसी का सेकंड पार्ट है। इसके बाद बात करेंगे पेज नंबर टेन जो कि टेक्स्ट एंड कॉन्टेक्स्ट पर बात कर रहा है। ये बात कर रहा है म्यांमार के अंदर जो कंटिन्यूड सस्पेंड किया है, सस्पेंड करेगी डेमोक्रेसी और जिस तरीके से वहाँ पर मिलिट्री रूल लागू किया गया है, ये क्या है बेसिकली पूरा सिनेरियो और इंडिया और म्यांमार इस टाइम पे किस तरह के रिलेशन शेयर करते हैं उसके बारे में भी हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले आपको म्यांमार का मैप पता होना चाहिए। म्यांमार भारत के चार इंपॉर्टेंट राज्यों नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट से बाउंड्री अपनी शेयर करता है, जिसमें सबसे नॉर्थ में आपको अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर और मिजोरम ये कंट्री, ये स्टेट आपको नज़र आएंगे। और म्यांमार की जो ज्योग्राफिकल लोकेशन ये बहुत इंपॉर्टेंट है हमारी act east policy, look east policy, और क्योंकि चाइना के साथ ये बाउंड्री शेयर करता है, इंडिया के साथ ही बाउंड्री शेयर करता है। इसके अलावा बहुत सारे जैसे मेकोंग गंगा कोऑपरेशन के अंडर एक इंपॉर्टेंट कंट्री है, बहुत सारे पर्सपेक्टिव में इंपॉर्टेंट है। रोहिंग्याज को लेकर एक डिस्प्यूट जब होता है उसको लेकर भी न्यूज़ में रहती है और वेरियस पॉइंट्स ये न्यूज़ में है। तो म्यांमार के बारे में बताया गया कि यहाँ पर डेमोक्रेसी को कंटिन्यू सस्पेंड किया गया है और क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। यहाँ पर कुछ नए इवेंट हुए हैं, जैसे अभी हुआ क्या है कि यहाँ पर जो आर्म्ड फोर्सेस डे सेलिब्रेट किया गया, रशिया को गेस्ट ऑफ ऑनर इन्होंने इनवाइट किया। इनका क्या मतलब है रशिया को बुलाने का और रशिया और म्यांमार के रिलेशन कैसे, इंडिया पर इस पूरे सिनेरियो का क्या असर पड़ रहा है उसके बारे में पढ़ेंगे।
एक फरवरी 2021 को म्यांमार की जो डी फैक्टो लीडर है आंग सान सू की, ये बेसिकली इनको अरेस्ट कर लिया गया था मिलिट्री ने और डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड गवर्नमेंट जो उसको ओवरथ्रो किया गया, यानी मिलिट्री रूल एक तरीके से लागू हो गया इस कंट्री में। फिर यहाँ पर बताया गया कि इनको कुछ सज़ा के प्रोविज़न किए गए, वो सारी चीज़ें बताई गई। ये बहुत इंपॉर्टेंट लीडर है, इनको नोबेल प्राइज़ भी दिया जा चुका है पीस कैटेगरी में। लेकिन इनके अगेंस्ट कई बार एलिगेशन भी लगता है कि रोहिंग्या का इशू जो है इन्होंने सॉर्ट आउट नहीं किया, और ये भी एलिगेशन लगता है कि भाई इनका जो नोबेल दिया गया उसको वापस छीन लिया जाना चाहिए। लेकिन जब डेमोक्रेटिक सेटअप की बात करते हैं तो ये प्रमुख लीडर है, और इनको डिटेन क्यों किया गया, अरेस्ट क्यों किया गया, सज़ा क्यों सुनाई गई, उसके बारे में भी हम लोग डिटेल से बात करेंगे। इसके अलावा कुछ लीडर्स जो है, सी इंटरनेल है, विन मिंत जो कि एक म्यांमार के प्रेसिडेंट थे, क्योंकि म्यांमार के अंदर कुछ ऐसा रूल है जो जनता यानी मिलिट्री ने बनाया था कि भाई अगर कोई किसी का किसी फैमिली मेम्बर में उसके हस्बैंड या उसके बच्चे बाहर पढ़ते हैं या बाहर रहते हैं तो उनको प्रेसिडेंट की पोस्ट नहीं मिल सकती या प्रेसिडेंट नहीं बन सकते। तो ओवरऑल एक बोल सकते हैं कि ये एक प्रॉक्सी प्रेसिडेंट की तरह थे आंग सान इनकी गवर्नमेंट में, ठीक है, सू की की गवर्नमेंट में। इसके अलावा विन हेटन और बहुत सारे फॉरेन जर्नलिस्ट को भी डिटेन किया गया था। यहाँ पर आप डेटा देखिए, अब तक 12,970 लोगों को अरेस्ट किया गया। ये तो ऑफिशियल डेटा है, नंबर और भी ज़्यादा हो सकता है। और लगभग 1707 डेटा जो है वो एक तरीके से डेथ हुई है। ये भी नंबर हो सकता है कि ऑफिशियल ना हो, एक तरीके से एक एस्टिमेटेड है या सरकारी रिपोर्ट हो सकती है, उसके बारे में बताया गया। 27 मार्च को म्यांमार में आर्म्ड फोर्सेस डे सेलिब्रेट किया गया, जिसमें रशिया को गेस्ट ऑफ ऑनर की तरह बुलाया गया कि आप हमारे चीफ गेस्ट होने वाले हैं। म्यांमार उन कंट्री में से एक है जिन्होंने यूक्रेन इन्वेजन को लेकर रशिया का समर्थन किया है, रशिया के साथ स्टैंड करते हैं, इस तरह की बातें बोली गई है। लेकिन इस म्यांमार में जनता, जिसको मिलिट्री रूल बोला जाएगा, और इसके अंदर इनके ऊपर एलिगेशन क्या है कि मास किलिंग करी, करी है, बहुत बड़ी संख्या में लोगों को हत्याएं करी है, सेक्सुअल वायलेंस करी है, और आर्बिट्री अरेस्ट यानी ज़बरदस्ती जो प्रोटेस्ट कर रहे हैं उनको एक तरीके से बिना किसी कानून के ऐसी अरेस्ट कर लिया, और सिविक सोसाइटी मेंबर जो उनको फॉलो नहीं करते उनको अरेस्ट किया गया इसके थ्रू, ठीक है। म्यांमार के अंदर ये बताया जाता है कि एक इम्पॉर्टेंट है भारत के पर्सपेक्टिव से, क्योंकि भारत को इस नेबरिंग कंट्री के अंदर बैलेंस को भी मेंटेन करना है, क्योंकि चाइनीज इन्फ्लुएंस इस कंट्री के अंदर बढ़ रहा है, और अगर चाइनीज इन्फ्लुएंस बहुत ज़्यादा बढ़ेगा तो काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम भी हो सकती है इंडिया को, क्योंकि इंडिया के चार इंपॉर्टेंट स्टेट बाउंड्री शेयर करते हैं इस पूरी कंट्री से। और आसियान को लेकर ये बताया भारत ने कि आसियान का जो 5 पॉइंट कंसेंसस है आपके ऊपर, उसको आप लागू करिए, इम्प्लीमेंट करिए और वायलेंस को समाप्त करिए, इस तरह की बातें बताई जाती है। हालांकि म्यांमार को लेकर भारत का ऑफिशियल स्टैंड क्या उसके बारे में भी हम पढ़ेंगे। यहाँ पर बताया गया सेम चीज़ें रिपीट की गई है कि म्यांमार के अंदर आर्म्ड फोर्सेज डे हुआ, वहाँ पर रशिया को guest of honour celebrate invite किया गया। इसके अलावा ये सेलिब्रेट करते हैं में जो आर्मी का रिबेलियन हुआ था जैपनीज ऑक्यूपेशन के अगेंस्ट, और यहाँ पर जो सबसे स्ट्रॉन्ग इस टाइम पे लीडर है वो है जनरल मिन ओंग हिलेंग करके, जो कि मिलिट्री रूल या जनता रूल को अभी रूल कर रहे हैं, लीड कर रहे हैं, इसके बारे में बताया गया। ठीक है, अब बात करते हैं कि ग्राउंड पर एक्चुअल में हो क्या रहा है। यहाँ पर जो लोग विरोध कर रहे हैं, प्रोटेस्ट कर रहे हैं, उनको लगातार ये डिटेन कर रहे हैं, आर्टिलरी अटैक हो रही है, एयर स्ट्राइक हो रही है, फिजिकल फॉर्म में अटैक हो रहा है, और अलग-अलग राज्यों के अंदर ऐसे राज्य जो कभी बहुत ज़्यादा सरकार के समर्थक नहीं रहे, वहाँ पर भी इस तरह की चीज़ें आपको देखने को मिलेगी। मैं पर्टिकुलर स्टेट में म्यांमार की फिजिकल बाउंड्री, पॉलिटिकल बाउंड्री उनके बारे में नहीं बता रहा हूँ, मेन कंसर्न जो हमें समझना है, ठीक है। इसकी वजह से हो क्या रहा है कि यहाँ पर जो भी लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं उनको कंट्रोल करने की कोशिश है फोर्सफुली। और यहाँ पर जो ये वाला एरिया है म्यांमार में, एक सेकेंड, ये वाला जो एरिया है, ठीक है, जो इसका बोल सकते हैं नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट, तो यहाँ पर रेबेलियन बहुत ज़्यादा है, यानी सरकार के अगेंस्ट पहले से भी है, अभी भी है। और इनका और चाइना का अगर अलायंस हो जाता है या एक तरीके से एंटी म्यांमार ये काम करते हैं, इनको कैसे चैलेंज टिकल करेंगे, ये इनके लिए भी सबसे बड़ी दिक्कत है। म्यांमार और रशिया के रिलेशनशिप कैसे हैं? 1 फरवरी को जब इन्होंने पावर सीज करी थी तब इन्होंने रशिया को इनवाइट किया था गेस्ट ऑफ ऑनर के रूप में कि भाई आप हमारे सबसे अच्छे दोस्त हैं। और इसी तरीके से रशिया जब ये सेलिब्रेशन हुआ तो भारत के भी रिप्रेजेंटेटिव गए थे, ऐसा नहीं कि भारत के रिप्रेजेंटेटिव इस परेड के अंदर नहीं गए थे, भारत के रिप्रेजेंटेटिव गए थे। इसके अलावा 7 और कंट्री के रिप्रेजेंटेटिव भी गए थे रशिया के अलावा, ठीक है, रशिया, इंडिया और 7 और कंट्रीज़ के। और इसके अलावा अगर आप देखेंगे बहुत सारे खासकर जो DEFENCE इक्विपमेंट होते हैं वो प्रोवाइड करता है रशिया। रशिया अगर आप देखें मिलिट्री हार्डवेयर के लिए जाना जाता है और वो सप्लाई करता है म्यांमार को भी। इसके बाद यहाँ पर बताया गया कि रशिया, चाइना के अलावा Pakistan, India, Serbia, Belarus, Ukraine और रिपब्लिक ऑफ कोरिया। जब रिपब्लिक ऑफ कोरिया की बात हो रही है तो ये साउथ कोरिया की बात होगी, ये ध्यान रखिए, ठीक है। तो इन्होंने ये जो है वो प्रोवाइड करते हैं बहुत सारे DEFENCE इक्विपमेंट, और इस कॉन्टेक्स्ट में इनका चाइना के साथ रिलेशन अप्स एंड डाउन्स करा है। लेकिन अभी मिलिट्री रोल के अंदर चाइना इनका एक ऑल वेदर फ्रेंड है, क्योंकि रशिया के साथ भी इनके बहुत अच्छे रिलेशन है। इसके अलावा रशिया पर ये बहुत इंपॉर्टेंट है, हालांकि रशिया के लिए चैलेंजिंग कैसे इक्विपमेंट को सप्लाई करेंगे, इनके सामने भी दिक्कत है म्यांमार के सामने कि जो रॉ मटेरियल चाहिए करेंसी को एक तरीके से प्रिंट करने के लिए, वो काफ़ी हद तक डिपेंड करेंगे रशिया के ऊपर। तो कई सारी चीज़ों को लेकर ये एक दूसरे पर डिपेंड करते हैं। और अगर आप देखेंगे इन्होंने व्लादिमीर पुतिन के बारे में बोला कि बहुत विजनरी लीडर हैं, इकोनॉमिक स्ट्रेंथ दे रहे हैं अपनी कंट्री को मिलिट्री बिल्टअप के थ्रू, वो सारी चीज़ें यहाँ पर मेंशन करेगी। जनता कैसे एक्ट कर रही है, बड़ी संख्या में लोगों को डिटेन कर रही है, बच्चों को डिटेन कर रही है, बड़ी संख्या में लोग यहाँ पर मारे गए और बहुत सारे एरियाज़ में इनके ऊपर एलिगेशन है कि मास किलिंग करेगी, एक तरीके से ग्रुपिज्म में, ग्रुप में लोगों को मारा गया, सेक्सुअल वायलेंस हुई, आर्बिट्री अरेस्ट हुई, वो सारी चीज़ें आपको अगेन रिपीट मोड पे बताई गई है। और रिपोर्ट है कि लगभग चार लाख लोग जो डिस्प्लेस हो चुके हैं इस कंट्री के पर्टिकुलर एरिया से, और बहुत सारा एक इश्यूज यहाँ पर देखने को मिलेगा। इससे पहले भी रोहिंग्या को लेकर क्राइसिस यहाँ पर पहले से था और अब ज़्यादा और ज़्यादा इश्यूज आपको देखने को मिलेंगे। इसके बाद यहाँ पर आप देखिए 2021 में जब मिलिट्री यहाँ पर मिलिट्री ने पावर कैप्चर करी, ऐसा नहीं कि पहली बार है म्यांमार के अंदर डेमोक्रेसी और मिलिट्री रूल ये अप्स एंड डाउन देखने को मिले, कई बार संविधान बदला गया और जब लास्ट टाइम कॉन्स्टिट्यूशन चेंज किया गया था तो जो 25% सीट्स है इन्होंने कहा कि भाई हम अपने एक तरीके से अधिकार क्षेत्र में रखेंगे, हमारी इंपॉर्टेंट लीड होगी। 2010 में आंग सान सू की को एक तरीके से रिलीज़ कर दिया गया, लेकिन ये बताया गया कि आप जो है प्रेसिडेंट नहीं बन सकते, आपके ऊपर आप स्टेट काउंसलर बन सकते हैं, एक तरीके से इनडायरेक्टली वही प्रेसिडेंट है और फिर उनका प्रॉक्सी बनता है। लेकिन ये मिलिट्री को कोप की या मिलिट्री रूल की रिक्वायरमेंट क्यों पड़ी म्यांमार में? म्यांमार की जो मिलिट्री है उसको लगा कि 2015 में जो नेशनल लीग ऑफ डेमोक्रेसी है, जो आंग सान सू की पार्टी, वो जीत कर आई, फिर 2020 में फिर से जीत गई। अब इनको ये लगा कि भाई ये इनकी पॉपुलैरिटी बहुत ज़्यादा बढ़ रही है, तो इस कॉन्टेक्स्ट में इन्होंने एलिगेशन लगाया कि आप कहीं ना कहीं फ्रॉड तरीके से इलेक्शन हुआ और इनकी जो पॉलिटिकल पार्टी थी जिसको मिलिट्री बैक करती है, Union Solidarity and Development Party, ये हार गई चुनाव। तो इस कॉन्टेक्स्ट में इनके अगेंस्ट एक तरीके से इन्होंने सारी चीज़ें स्टार्ट करी और वही सब चीज़ों को लेकर यहाँ पर डिबेट होती है। अब बात करते हैं कि भाई भारत का क्या स्टैंड इस पूरे सिनेरियो में। इंडिया के रिलेशनशिप काफ़ी हद तक डिपेंड करते हैं म्यांमार के ऊपर, क्योंकि हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट कंट्री है। क्यों? क्योंकि हमें बैलेंस को मेंटेन करना है। चाइना की जो लगातार यहाँ पर इन्फ्लुएंस इन्फ्लुएंस यहाँ पर बढ़ रही है, अगर बैलेंस क्रिएट नहीं करेंगे तो हमारे लिए चैलेंजिंग होगा। तो भारत यहाँ पर भी क्या करता है कि यूनाइटेड नेशन के अंदर कोई प्रपोजल अगर म्यांमार के अगेंस्ट आता तो भारत उसमें एब्सटेन कर लेता, वोटिंग में पार्टिसिपेशन नहीं करता। इसी तरीके से म्यांमार को ये बोलता है कि आप वायलेंस को ख़त्म करिए, आसियान की फाइव पॉइंट कंसेंसस पर बात करिए। और जब मिलिट्री रूल था तब भी हमारे फॉरेन सेक्रेटरी साहब हर्षवर्धन श्रृंगला साहब यहाँ पर गए थे और वहाँ पर डिस्कशन किया गया था। हालांकि भारत के फॉरेन सेक्रेटरी चाहते थे कि जो डेमोक्रेटिक लीडर उनसे उनकी मुलाकात हो, लेकिन वो परमिशन नहीं दी गई थी। इसके अलावा म्यांमार बहुत इंपॉर्टेंट इसलिए भी है कि बड़ा इंटरेस्टिंग इवेंट हुआ। बिमस्टेक एक तरीके से जो ग्रुप है जिसके अंदर सात कंट्री है जिसमें म्यांमार भी है, उसको इनवाइट किया गया है। और पहले ये होता था कि इनको आइसोलेट करने की प्लानिंग है, लेकिन अब यहाँ पर श्रीलंका के अंदर जो बिमस्टेक की मीटिंग हो रही है वहाँ पर इनको इनवाइट करना ये एक अलग सिनेरियो जो इंडिकेट करता है। हालांकि बहुत सारी कंट्री ने इनके ऊपर प्रेशर क्रिएट किया, जैसे जो बाइडन ने बोला कि रोहिंग्या को लेकर ये सप्रेस कर रहे हैं माइनॉरिटीज़ को, यूके, कनाडा, इस तरह के इनके आगे सैंक्शन लगा इन कंट्रीज़ ने। इसके अलावा न्यूजीलैंड ने इनके साथ पॉलिटिकल और डिप्लोमेटिक रिलेशन ख़त्म कर लिए। हालांकि ये बोला कि डेवलपमेंट प्रोग्राम जो है वो कंटिन्यू चलते रहेंगे। तो ये सारी चीज़ें हैं। तो यहाँ पर बताया गया कि इंटरनेशनल कम्युनिटी को ज़रूरत ये है कि बहुत ज़्यादा सैंक्शन लगाकर ये इनकी कंट्री के जो सिटीज़न है उसको कहीं ना कहीं हैरेस न करे, रिक्वायरमेंट है कंसल्टेशन करे और एक तरीके से इसमें कोशिश ये करें कि एक्शन के थ्रू जो है करेक्टिव मेजर लिए जाने चाहिए। ज़ोर ज़बरदस्ती से आप सैंक्शन लगा देंगे तो इस कंट्री के जो आम नागरिक है वो आपको डिस्टर्ब होते हुए ज़्यादा नज़र आएंगे या उनके सेंटिमेंट और ज़्यादा हर्ट होंगे। इसके बाद पेज नंबर ट्वेल्व पर हमने बात करी कि बिम्स्टेक की आज 30 मार्च को मीटिंग होने वाली है। बिम्स्टेक का सेवन कंट्री का एक ग्रुप है जिसके अंदर साउथ ईस्ट साउथ एशिया या साउथ ईस्ट एशिया इन दोनों का एक कंबाइंड सा एक ग्रुप है। तो इन सात कंट्रीज़ की इंपॉर्टेंट मीटिंग होने वाली है। पाँचवें नंबर की मीटिंग होगी, इससे पहले चार बार मीटिंग हो चुकी है। इंपॉर्टेंट है, ट्वेंटी फाइव ईयर कंप्लीट हो, हो चुके हैं। नाइनटीन नाइन्टी सेवन में ये ऑर्गेनाइजेशन बना था। तो इसमें जब भारत के एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर साहब गए, उन्होंने कहा कि हमें अपनी सप्लाई चेन को और वैल्यू चेन को जो है वो प्रिवेंट करना पड़ेगा कि किसी एक्सटर्नल शॉक की वजह से वो डिस्टर्ब ना हो जाए। कोविड नाइन्टीन का जब टाइम था तब एक वर्ड आप ज़रूर सुन रहे होगे, सप्लाई चेन, सप्लाई चेन। और इसका मकसद ये था बेसिकली कि बहुत ज़्यादा कंट्री एक कंट्री पर डिपेंड करती है इंपोर्ट के लिए, जैसे चाइना पर, वहाँ से डिस्टर्ब हो जाएगी तो पूरी दुनिया की सप्लाई चेन डिस्टर्ब हो जाती है। इसीलिए एक इनिशिएटिव भी न्यूज़ में आया, सप्लाई चेन इनिशिएटिव करके, जिसमें इंडिया, ऑस्ट्रेलिया और जापान ने ये बताया कि एक कंट्री पर लिमिट नहीं रहना, हमें अपने सप्लाई चेन को डाइवर्स करना कि दिक्कत हो जाए तो सॉर्ट आउट किया जा सके। इसी कॉन्टेक्स्ट में यहाँ पर हमारे एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर साहब ने बोला, बिम्स्टेक का मतलब होता है Bay of Bengal initiative for multi sectoral technical economic cooperation, और इसके अंदर कोऑपरेशन एंड कनेक्टिविटी पर बात बताई गई। इसके अलावा बिम्स्टेक समिट जो है शेड्यूल है वेडनेसडे को, आज के दिन ही, और इसके अंदर अब तक जो म्यांमार इंटरनेशनली आइसोलेट था वो भी पार्टिसिपेट कर रहा है। ये भी अपने आप में इंटरेस्टिंग है, जिसके बारे में अभी हमने न्यूज़ के अंदर पढ़ा था। और अब तक की जो जर्नी है बिम्स्टेक की वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। टू थाउजेंड नाइनटीन नाइन्टी सेवन से टू थाउजेंड सेवन तक, या यहाँ पर टू थाउजेंड ट्वेंटी टू तक पच्चीस साल कंप्लीट हो चुके हैं। हालांकि इन कंट्रीज़ में रीजनल डिस्प्यूट भी, जैसे म्यांमार और बांग्लादेश में रोहिंग्याज को लेकर डिफरेंसेस है, जिसकी वजह से ओवरऑल प्रोजेक्ट को इम्प्लीमेंटेशन करने में दिक्कत आती है। और BIMSTEC master plan for transport connectivity को लेकर एग्रीमेंट हो सकता है, और और भी ज़्यादा पॉसिबिलिटी है कि और ज़्यादा स्टेप्स के थ्रू कोऑपरेशन को बढ़ाया जाए। बिम्स्टेक के अंदर टोटल सेवन कंट्री है, India, Bangladesh, Nepal, Bhutan, Sri Lanka, Myanmar, Thailand. ठीक है, ये कंट्रीज़ क्या है। और अब जो ये मीटिंग हो रही है इसमें BIMSTEC master plan for transport transport connectivity इसको लेकर काम किया जाएगा। इसके बाद पेज नंबर तेरह पे आप देखेंगे, पेज नंबर तेरह पे एक इंटरव्यू दिया गया जो यूरोपियन यूनियन के एनवॉय इंडिया के अंदर आए थे, रिप्रेजेंटेटिव, उनका एक इंटरव्यू है। जो इंटरव्यूज आते हैं, मैं पर्सनली रिक्वेस्ट करता हूँ कि इस तरह के इंटरव्यू आप सेल्फ स्टडी से ज़रूर पढ़ें, आपको एक ओपिनियन बनता है पर्टिकुलर चीज़ों को लेकर। तो यूरोपियन यूनियन के जो रिप्रेजेंटेटिव उनका एक इंटरव्यू दिया गया है कि हम बहुत ज़्यादा खुश नहीं हैं भारत के स्टैंड से, या बहुत ज़्यादा हम एक तरीके से हैप्पी नहीं है कि जो भी स्टैंड एक तरीके से लिया इंडिया ने, इंडिया ने अबस्टेन किया, इंडिया किसी के फेवर में नहीं गया, ये सारी चीज़ें हैं। लेकिन पेज नंबर फोर्टीन पर अगर हम बात करते हैं कि जो इम्पोर्टेंट न्यूज़ है, जैसे ओबीसी रिजर्वेशन को लेकर गवर्नमेंट ने बताया कि डेटा नहीं है। इसके अलावा बहुत सारे स्टेट गवर्नमेंट कह रहे हैं कि ओबीसी को लेकर रिजर्वेशन दीजिए। ओबीसी को लेकर अगर आप देखेंगे बहुत ज़्यादा डिबेट है पिछले एक दो सालों से, चाहे वो रिजर्वेशन के पर्सपेक्टिव में हो या ओबीसी को लेकर जो रिजर्वेशन है उसको इम्प्लीमेंटेशन करने को लेकर हो, या इसमें जो इनकम लिमिट है, क्रीमी लेयर वाला जो कंसेप्ट उसके पर्सपेक्टिव से हो, इन सब चीज़ों की वजह से UPSC में भी हाई पॉसिबिलिटी है कि अदर बैकवर्ड क्लासेस को पंचायती राज के कॉन्टेक्स्ट में डायरेक्ट और इनडायरेक्ट सवाल पूछा जा सकता है। तो इनके लिए 2022 में जब प्रीलिम्स होगा, आप नोट करेंगे 30 मार्च 2022 को मैं बात बोल रहा हूँ, ये सवाल डायरेक्ट और इनडायरेक्ट हो सकता है कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन के थ्रू, फंडामेंटल राइट्स के पर्सपेक्टिव में, या कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के थ्रू, या अगर आप देखेंगे जो डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन के पर्सपेक्टिव में सवाल हो सकता है। And ready for the question. इसके बाद यहाँ पर कुछ छोटी छोटी इन्फॉर्मेशन जैसे सरिस्का टाइगर रिजर्व न्यूज़ में, और यहाँ पर फायर एक तरीके से एक ब्रेक हो गई, यानी जो सरिस्का टाइगर रिजर्व के अंदर आग लग गई थी। जब भी कोई tiger reserve, national park, biosphere reserve, wild life sanctuary news में आए, नोट करेंगे, इंपॉर्टेंट है, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट सवाल उसको लेकर हो सकते हैं। आप लोगों के लिए लास्ट क्वेश्चन है आज का। जब हम बात कर रहे हैं टाइगर रिजर्व के बारे में, मैंने कई बार ये पूछा है कि टाइगर रिजर्व बेसिकली कितने हैं, वो सवाल आपने मेंशन किया। अब सवाल ये है, नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी, इसको चेयर कौन करता है या इसका चेयरमैन कौन होता है या प्रेसिडेंट कौन होता है, वो आप नीचे कमेंट करेंगे। इसके बाद आगे बढ़ेंगे, वर्ल्ड अफेयर में दुनिया में इस टाइम पे क्या चल रहा है उसको लेकर थोड़ा डिस्कशन करेंगे। श्रीलंका वाली न्यूज़ हमने ऑलरेडी डिस्कशन कर ली है। रशिया और यूक्रेन के बीच में जो कन्फ्लिक्ट है वो थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ होता हुआ नजर आ रहा है, चीज़ें सॉर्ट आउट होती हुई नजर आ रही है। मॉस्को के बारे में ये भी हमने पढ़ लिया है कि जी सेवन को बोला गया कि भाई यूरोपियन कंट्री को कि आप रूबल के अंदर ही पेमेंट करेंगे। पाकिस्तान में नो ट्रस्ट वोट अप्रैल तीन को लाया जाएगा पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के अगेंस्ट, और पाकिस्तान इस टाइम पे पॉलिटिकल क्राइसिस फेस कर रहा है। हालांकि एक सेमी एक तरीके से कह सकते हैं डेमोक्रेसी है, डेमोक्रेसी प्लस मिलिट्री रूल जैसी चीज़ें यहाँ पर भी, जैसे म्यांमार और पाकिस्तान लगभग सिमिलर है, तो यहाँ पर भी डेमोक्रेसी और मिलिट्री दोनों कंबाइन सी फॉर्म में रहती है, उसी को लेकर डिस्कशन है। इसके अलावा श्रीलंका के अंदर मेडिसिन की शॉर्टेज है। मैंने श्रीलंका के बारे में कई बार बताया कि श्रीलंका इस टाइम पे दुनिया का वर्स्ट इकोनॉमिक क्राइसिस फेस कर रहा है, और जब हम ये बातें बोलते हैं तो एक वर्ड हमेशा इकोनॉमिक्स पर्सपेक्टिव से याद रखिए, फॉरेक्स रिजर्व। और फॉरेक्स रिजर्व के बारे में डायरेक्ट सवाल हो सकता है, क्योंकि इकोनॉमिक्स में खासकर प्रीलिम्स में ये बहुत इंपॉर्टेंट terms है। डायरेक्ट आपको कुछ इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजीज देगा, सवाल पूछ सकता है, इसका मतलब क्या होता है, ठीक है, इसके अंदर क्या क्या इंक्लूड होता है, आईएमएफ क्या है, आईएमएफ के अंदर स्पेशल ड्राइंग राइट्स क्या होता है, इस तरह की चीज़ें डायरेक्ट सवाल हो सकते हैं, ठीक है।
इसके बाद लास्ट जो बिजनेस एंड इकोनॉमी पेज है उसके बारे में बात करेंगे। कुछ छोटी और कुछ इंपॉर्टेंट बातों को लेकर हम लोग डिस्कशन करेंगे। सबसे पहले देखो, रेटिंग एजेंसी लगातार अपडेट करती रहती है कि देश में जीडीपी ग्रोथ रेट कितनी होने वाली है, तो उसके बारे में यहाँ पर मेंशन किया गया कि इकरा ने कहा कि भाई फाइनेंशियल ईयर 2023 में भारत की जो ग्रोथ रेट होगी वो 7.2% होगी। यूक्रेन वॉर और ऑयल कॉस्ट का इस पर इम्पैक्ट पड़ रहा है। मैंने कई बार आपको बताया ये जो रेटिंग एजेंसीज का नंबर है, ये परसेंटेज जो डेली बेस पर या मंथली या एक महीने में, दो महीने, तीन महीने जब भी अपडेट होता है, ये फाइनेंशियल और बैंकिंग एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है ये डेटा। बट अगर आप UPSC सिविल सर्विस एग्जामिनेशन की बात करेंगे तब कोशिश करिए एनुअल डेटा को ही कंसिडर करिए। आप मंथली और एक तरीके से हर वीक के डेटा को आप कंसिडर नहीं करें, केवल एनुअल डेटा को। और उसके अंदर भी कोशिश करिए कि आप इकोनॉमिक सर्वे का डेटा लीजिए, RBI का डेटा लीजिए, आईएमएफ का डेटा लीजिए या डब्ल्यूबी का डेटा लीजिए, यानी थोड़ा ऑथेंटिक जो सरकारी एक तरीके से एजेंसीज है उनको आप डेटा को कंसिडर करेंगे। इसके अलावा oil prices spike disruption started a couple of week, वही तेल की कीमत जो बढ़ रही है उसको लेकर पार्लियामेंट का जो बजट सेशन चला उसके बारे में डिस्कशन है। इसके अलावा एफ को लेकर जल्द ही 2022 में जो प्लानिंग है कि लॉन्च करना है, बजट में ही बताया गया था, उसको लेकर जो ट्रायल्स है उस, वो चल रहे हैं उसके बारे में जानकारी दी गई है। लेकिन अंतिम न्यूज़ हम पढ़ेंगे, भारत जो है रशिया से सन ऑयल का एक तरीके से रिकॉर्ड प्राइस पर ख़रीदने वाला है और भारत लगातार बहुत सारी चीज़ें रशिया से अभी खरीद रहा है, चाहे वो DEFENCE इक्विपमेंट को लेकर हो। अभी न्यूज़ आई थी कि रशिया से हम लोग एस फोर हंड्रेड सिस्टम तो खरीद ही रहे हैं, एस फाइव हंड्रेड भी रशिया ने ऑफर किया कि भाई आप एस फाइव हंड्रेड भी खरीदिए हमसे, कोई दिक्कत नहीं है। पैंतालीस हज़ार टन हम रशियन सनफ्लावर ऑयल जो है वो परचेज करने वाले हैं। यूक्रेन और रशिया से हम पहले भी इंपोर्ट करते थे, क्योंकि यूक्रेन तो डिस्टर्ब हो गया तो वहाँ से सप्लाई डिस्टर्ब होगी, तो हमारे पास जो दूसरा ऑप्शन रशिया, वहाँ से हम खरीदने वाले, इस तरह का कॉन्ट्रैक्ट के बारे में बात है। इसके अलावा सनफ्लावर ऑयल की वजह से भारत में जो एडिबल ऑयल है उसकी कीमत बढ़ रही है, तो इसको इंपोर्ट को बढ़ाने के लिए और दूसरे अवेलेबल ऑप्शन जैसे क्या होता है इंडोनेशिया से जो हम मंगाते थे पाम ऑयल वो कम हुई है। दूसरा साउथ अमेरिका से जो सोयाबीन क्रॉप है उसको लेकर भी इश्यूज क्रिएट हुआ है और अब भारत जो है रशिया से एक तरीके से अल्टरनेट की तरह ऑयल परचेज करने वाला है और रशिया से जो हम पेमेंट करेंगे वो करेंगे डॉलर्स के अंदर, ठीक है। इसके अलावा बहुत सारी चीज़ें हैं पूरे सिनेरियो के अंदर। भारत का भी इंपॉर्टेंट एक मिशन है नेशनल पाम ऑयल को लेकर, जिसमें नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट में और अंडमान और निकोबार आइलैंड के अंदर यहाँ पर एस्टेब्लिशमेंट करेंगे इस मिशन को। तो भारत, रशिया, इकोनॉमिक्स और हिस्ट्री, पॉलिटिकल ज्योग्राफी सब चीज़ों को कवर करते हुए आज के the Hindu analysis को यहीं कंप्लीट करेंगे। और जो सवाल पूछे गए हैं, मैं सबसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि सभी उसके अंदर पार्टिसिपेट करें। आपकी एंगेजमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है। मुझे लाइक्स का, शेयर करने का, सब्सक्राइब करने का, ये सब चीज़ों से मैं कोई ज़्यादा इंटरेस्टेड नहीं है। मेरे लिए इंटरेस्टेड है आप उस क्वेश्चन के अंदर एंगेजमेंट करें, सवालों के जवाब दें और पार्टिसिपेट करें। आपका selection is ultimate. Thank you all. जय हिंद।